राम राम सभी दोस्तों को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं पुरुषोत्तम मुदगल आपका हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं GK with Purushottam Mudgal YouTube channel पर। अपने राजस्थान सामान्य परिचय से संबंधित पांच क्लासें हो चुकी है और छठी जो क्लास है अपनी कौन सी रहेगी, कर्क रेखा से संबंधित अपने चर्चा करनी है। ठीक है, राजस्थान के सामान्य परिचय के अंदर अगर अपने बात करें कर्क रेखा, कर्क रेखा, कर्क रेखा से संबंधित चर्चा करें तो कर्क रेखा को अपने साढ़े तेईस डिग्री या अपने इन्हें लिख सकते हैं तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश रेखा भी कहा जाता है, उत्तरी अक्षांश रेखा भी कहा जाता है। कर्क रेखा जो है ये विश्व के तीन महाद्वीपों से गुजरती है, विश्व के तीन महाद्वीपों से गुजरती है, महाद्वीप से गुजरती है। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, भारत के आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा जो है इसकी भारत में जो कुल लंबाई है, भारत में कुल लंबाई जो है आठ राज्यों के अंदर वो कितनी है, दो हज़ार नौ सौ चौंतीस किलोमीटर भारत के आठ राज्यों के अंदर कर्क रेखा की क्या रहती है, लंबाई रहती है। कर्क रेखा जो है भारत में ध्यान रखना कि सर्वाधिक लंबाई जो है कर्क रेखा की, सर्वाधिक जो लंबाई है कर्क रेखा की, सर्वाधिक लंबाई ये मध्य प्रदेश राज्य में है। और न्यूनतम जो लंबाई है कर्क रेखा की, न्यूनतम जो लंबाई है ये किस राज्य के अंदर है, त्रिपुरा राज्य में है। कौन से राज्य में है, त्रिपुरा राज्य के अंदर न्यूनतम लंबाई रहती है। विश्व के कितने महाद्वीपों से गुजरती है, तीन महाद्वीपों से। भारत के कितने राज्यों से गुजरती है, आठ राज्यों से गुजरती है। तो विश्व के तीन महाद्वीपों से गुजरती है। और आपने कमेंट करके बताना है कि विश्व के किन किन महाद्वीपों से गुजरती है। मैंने तीन महाद्वीप बता दिए और तीन महाद्वीप कौन से है आप कमेंट करके बताओगे, ये आपके लिए क्वेश्चन है। ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री या तीस डिग्री तेईस तीस मिनट उत्तरी अक्षांश रेखा कहा जाता है। विश्व के तीन महाद्वीपों से गुजरती है, भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। कुल लंबाई कितनी है, दो हज़ार नौ सौ चौंतीस किलोमीटर। सर्वाधिक लंबाई मध्य प्रदेश, न्यूनतम लंबाई कौन सा है, त्रिपुरा राज्य है। अब अगर अपने बात करें कि भारत के कौन कौन से राज्यों से गुजरती है कर्क रेखा, आठ राज्य कौन कौन से हैं, अपने इन पर अगर चर्चा करें तो देखो कौन कौन से राज्य आएंगे। अगर अपने बात की जाए तो एक राज्य अपने कौन सा आ चुका है, गुजरात, एक अपने कौन सा है, राजस्थान, एक अपने मध्य प्रदेश, एक छत्तीसगढ़, झारखंड, इसके अलावा त्रिपुरा, मिजोरम, सॉरी बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, कौन कौन से राज्य अपने, एक तो आ चुका है गुजरात, गुजरात राज्य से। इसके अलावा अगर अपने बात करें तो एक अपने आ चुका है राजस्थान, एक राज्य अपने मध्य प्रदेश, एक राज्य अपने कौन सा ध्यान रखोगे छत्तीसगढ़, एक राज्य अपने आता है कौन सा झारखंड, झारखंड, एक राज्य अपने आता है यहां पर पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, एक त्रिपुरा और एक राज्य अपने कौन सा है मिजोरम। इन राज्यों से अपने कौन सी रेखा गुजरती है? कर्क रेखा गुजरती है। और कर्क रेखा की कुल लंबाई जो है वो कितने है? 2934 किलोमीटर कर्क रेखा की राजस्थान में, सॉरी भारत के अंदर कुल लंबाई रहती है। अपने चर्चा करनी है किस पर? राजस्थान पर चर्चा करनी है। राजस्थान के किन जिलों से गुजरती है कर्क रेखा जो है ये राजस्थान के किन जिलों से गुजरती है? तो कर्क रेखा ध्यान रखना कि राजस्थान के बिल्कुल दक्षिण से गुजरती है, यहां से ये कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा जो है ये राजस्थान के दक्षिण से ध्यान रखना कौन सी रेखा गुजरती है? कर्क रेखा गुजरती है। तो कर्क रेखा राजस्थान के दक्षिणी क्षेत्र से गुजरती है। कर्क रेखा कह दो चाहे अपने इसे क्या कह सकते हैं, साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा भी कहा जाता है। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा के नाम से भी जाना जाता है। और किन जिलों से गुजरती है? बांसवाड़ा और डूंगरपुर जिलों से कर्क रेखा गुजरती है। बांसवाड़ा के बिल्कुल मध्य से गुजरती है कर्क रेखा, बांसवाड़ा के बिल्कुल मध्य से गुजरती है कर्क रेखा। और कर्क रेखा बांसवाड़ा के कुशलगढ़ तहसील के मध्य से गुजरती है। जबकि डूंगरपुर के ध्यान रखना कि कहां से, तो चीखली से गुजरती है। डूंगरपुर के तो कहां से गुजरती है? चीखली से। तो ध्यान रखना कि डूंगरपुर में कहां से गुजरती है? ये चीखली से गुजरती है। डूंगरपुर में दक्षिण से गुजरती है और चीखली से गुजरती है। जबकि बांसवाड़ा में कहां से गुजरती है? ये कुशलगढ़ से गुजरती है, कुशलगढ़ से गुजरती है। कौन सी रेखा गुजरती है? कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा पर सूर्य का प्रकाश जो है लंबवत 21 जून के दिन पड़ता है। तो ध्यान रखना यहां तक सूर्य उत्तरायण होता है। उत्तरी गोलार्ध में सूर्य कहां तक उत्तरायण होता है? कर्क रेखा तक उत्तरायण होता है। कर्क रेखा से आगे उत्तरायण नहीं होता, सूर्य प्रकाश आगे तिरछा गिरता है। तो सूर्य का सर्वाधिक तिरछा प्रकाश कहां पर गिरता है? गंगानगर जिले में गिरता है। तो सूर्य का अगर सर्वाधिक तिरछा प्रकाश पूछ लिया जाए तो कहां तक गिरता है? कहां पर? गंगानगर जिले में, क्योंकि राजस्थान का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? गंगानगर। राजस्थान का अधिकांश भाग कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, जबकि थोड़ा सा भाग जो है कहां पर स्थित है?
दक्षिण में स्थित है कर्क रेखा के। क्वेश्चन आ जाए कि राजस्थान का कितना भाग जो है कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है, तो थोड़ा सा नाम मात्र का भाग है, कुछ भाग बांसवाड़ा का, कुछ भाग किसका है, डूंगरपुर जिले का। तो ये भाग केवल दक्षिण में गुजर स्थित है, जबकि बाकी कहां पर स्थित है, उत्तर में स्थित है। अगर अपने बात करें कि कर्क रेखा जो है, कर्क रेखा को माही जो नदी है, कर्क रेखा कौन सी नदी है, माही नदी है। ये माही नदी बांसवाड़ा में प्रवेश करती है और कर्क रेखा को उल्टे यू की आकृति बनाते हुए दो बार काटती है। तो ये कौन सी नदी है, माही नदी है। माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। इसके अलावा अपने एक नदी और आती है, कौन सी, अनास नदी आती है। अनास नदी कर्क रेखा को एक बार काटती है। अनास नदी जो है ये कर्क रेखा को कितनी बार काटती है, एक बार काटती है। तो अनास नदी, अनास नदी कर्क रेखा को एक बार काटती है, जबकि माही नदी कितनी बार काटती है, दो बार। कर्क रेखा की कुल लंबाई जो है ये कितनी है, 26 किलोमीटर है। राजस्थान में कुल लंबाई कितनी है, 26 किलोमीटर। भारत में कितनी है, 2934 किलोमीटर रहती है। तो भारत में 2934, जबकि राजस्थान में कितनी है, 26 किलोमीटर रहती है। और कर्क रेखा से सर्वाधिक उत्तर में स्थित जिला कौन सा है, गंगानगर है। सूर्य का सीधा प्रकाश कहां पर, बांसवाड़ा में गिरता है। और ध्यान रखना कि जैसे जैसे अपने राजस्थान में उत्तर की तरफ बढ़ते हैं तो सूर्य का प्रकाश तिरछा चलेगा, ठीक है। तो अपने देखो कर्क रेखा से संबंधित क्या क्या अपने फैक्ट हैं, इन पर अपने को चर्चा करनी है भी, है ना। अगर अपने बात करें तो कर्क रेखा, कर्क रेखा, कर्क रेखा राजस्थान के, कर्क रेखा राजस्थान के दक्षिण से गुजरती है, राजस्थान के दक्षिणी क्षेत्र से गुजरती है, दक्षिण से गुजरती है। कर्क रेखा की राजस्थान में कुल लंबाई, राजस्थान में कुल लंबाई कितनी है, 26 किलोमीटर है। राजस्थान में कुल लंबाई कितनी है, 26 किलोमीटर है। कर्क रेखा राजस्थान के दो जिलों से गुजरती है। कितने जिलों से गुजरती है, दो जिलों से, दो जिलों से गुजरती है। कर्क रेखा जो है ये राजस्थान के कितने जिलों से गुजरती है, दो जिलों से। एक तो जिला कौन सा है, बांसवाड़ा जिला है, और एक कौन सा जिला है, डूंगरपुर जिला है। बांसवाड़ा के ध्यान रखना कर्क रेखा मध्य से गुजरती है। और बांसवाड़ा की कौन से तहसील से गुजरती है, तो कुशलगढ़ तहसील से गुजरती है। कौन सी तहसील से गुजरती है, कुशलगढ़ तहसील, कुशलगढ़ तहसील। और डूंगरपुर में चीखली से गुजरती है, चीखली से गुजरती है।
कुशलगढ़ तहसील के मध्य से, कुशलगढ़ तहसील के मध्य से गुजरती है। और डूंगरपुर में कौन से? चीखली से गुजरती है, चीखली से ध्यान रखना डूंगरपुर से गुजरती है। करक रेखा जो है, करक रेखा की अगर अपने बात करें तो करक रेखा के सर्वाधिक नजदीक, सर्वाधिक नजदीक जिला मुख्यालय, सर्वाधिक नजदीक जिला मुख्यालय राजस्थान में करक रेखा के सर्वाधिक नजदीक जिला मुख्यालय कौन सा है? बांसवाड़ा का है। जबकि सर्वाधिक दूरी पर स्थित जिला मुख्यालय कौन सा है? गंगानगर का। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि सर्वाधिक दूरी पर, सर्वाधिक दूरी पर, सर्वाधिक दूरी पर जिला मुख्यालय, सर्वाधिक दूरी पर जिला मुख्यालय कौन सा है? अपने श्री गंगानगर, श्री गंगानगर। अगर अगर अपने पूछा जाए कि कर्क रेखा पर क्या रहता है कि सूर्य 21 जून के दिन लंबवत चमकता है, तो कर्क रेखा पर, कर्क रेखा पर, कर्क रेखा पर सूर्य 21 जून के दिन, 21 जून के दिन, 21 जून के दिन लंबवत चमकता है, लंबवत चमकता है, लंबवत चमकता है, मतलब बिल्कुल सीधा चमकता है, ठीक है। तो सूर्य जो है लंबवत या सीधा जो है कर्क रेखा पर कब चमकता है? 21 जून के दिन चमकता है। और 21 जून से संबंधित एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन और रहता है, कई बार अपने एग्जाम में पूछ भी लिया जाता है। 21 जून 2015 को, 21 जून 2015 को पहला विश्व योग दिवस मनाया गया, पहला विश्व योग दिवस मनाया गया। और उसके बाद में प्रति वर्ष 21 जून के दिन योग दिवस मनाया जाता है। 21 जून के दिन ध्यान रखना सूर्य क्या रहता है? उत्तरायण रहता है पूर्णतः। तो राजस्थान में अगर पूछ लिया जाए कि सबसे बड़ा दिन कौन सा रहेगा, सबसे छोटी रात कौन सी रहेगी, तो 21 जून है। तो ध्यान रखोगे कि राजस्थान, राजस्थान में 21 जून, 21 जून सबसे बड़ा दिन, सबसे बड़ा दिन वह सबसे छोटी रात है, सबसे बड़ा दिन वह सबसे छोटी रात है, सबसे छोटी रात है, क्योंकि सूर्य उत्तरायण जो होता है वो 21 जून के अंदर होता है और सूर्य पूर्णतः दक्षिणायन जो है वो 22 दिसंबर को होता है। तो 22 दिसंबर जो है वो राजस्थान में ध्यान रखना क्या रहता है, ये यहीं पर अपने ध्यान रखेंगे कि राजस्थान में, राजस्थान में 22 दिसंबर, 22 दिसंबर सबसे छोटा दिन, सबसे छोटा दिन वह सबसे बड़ी रात होती है, सबसे बड़ी रात होती है, सबसे बड़ी रात होती है। किस दिन होती है? 22 दिसंबर के दिन। इसके विपरीत अपने ध्यान रखना है, ठीक है। 21 जून के दिन सबसे बड़ा दिन होता है क्योंकि सूर्य उत्तरायण होता है, और 22 दिसंबर सूर्य क्या होता है? दक्षिणायन होता है, दक्षिणी गोलार्ध में होता है सूर्य। नेक्स्ट अगर अपने बात करें तो राजस्थान में, राजस्थान में सूर्य की, सूर्य सर्वाधिक, सूर्य सर्वाधिक सीधा चमकता है, चमकता है। तो राजस्थान में सूर्य जो है सर्वाधिक सीधा कहां पर चमकता है? तो बांसवाड़ा में चमकता है। कहां पर चमकता है? बांसवाड़ा के अंदर चमकता है, क्योंकि बांसवाड़ा जो है, बांसवाड़ा के बिल्कुल मध्य से कर्क रेखा गुजरती है, बांसवाड़ा जिले के बिल्कुल मध्य से कर्क रेखा गुजरती है, तो बिल्कुल सीधा चमकता है बांसवाड़ा के ऊपर। कब? 21 जून के दिन चमकता है, ठीक है। तो राजस्थान, राजस्थान में सूर्य की, सूर्य की किरणें, सूर्य की किरणें सर्वाधिक तिरछी, सर्वाधिक तिरछी पड़ती है। कहां पर पड़ती है? श्री गंगानगर में। श्री गंगानगर में सूर्य की जो किरणें हैं वो सर्वाधिक क्या पड़ती है? तिरछी पड़ती है। राजस्थान में सूर्य सर्वाधिक सीधा कहां चमकता है? बांसवाड़ा में सूर्य की सीधी किरणें कहां पर पड़ती है? बांसवाड़ा में पड़ती है। जबकि सूर्य की सर्वाधिक तिरछी किरणें कहां पर पड़ती है? गंगानगर में पड़ती है। अब अगर अपने देखें कि यहां पर अगर अपने बात करें, देखो यहां पर सीधा सूर्य सीधा चमकेगा, लेकिन यहां से सूर्य की किरणें क्या होगी? तिरछी होगी। तो बांसवाड़ा के अंदर बिल्कुल सीधा रहेगा सूर्य और गंगानगर में क्या रहेगा? राजस्थान में सर्वाधिक तिरछा रहेगा। तो सर्वाधिक तिरछी किरणें कहां पर पड़ेगी? अपने श्री गंगानगर में सूर्य की सर्वाधिक तिरछी किरणें पड़ेगी। कहां पर पड़ेगी? श्री गंगानगर में। और अगर अपने से कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बांसवाड़ा बिल्कुल है ना, तो ऑप्शन में क्वेश्चन अपने को ये दे दिया जाता है कि राजस्थान में सर्वाधिक निम्न में से, क्वेश्चन इस प्रकार से पूछ लेता है कि निम्न में से, निम्न में से किस जिले में, किस जिले में, किस जिले में सूर्य की किरणें, सूर्य की किरणें किरणें तिरछी पड़ती है, तिरछी पड़ती है। ये क्वेश्चन अपने को दे दिया। अब ऑप्शन क्या दे दिया, एक अपने को ऑप्शन दे दिया नागौर, एक अपने को ऑप्शन दे दिया उदयपुर, एक अपने को ऑप्शन दे दिया राजसमंद, एक अपने को ऑप्शन दे दिया जयपुर। ठीक है, ये ऑप्शन दे दिए। अब न तो उसने बांसवाड़ा दिया। अभी निम्न में से किस जिले में सूर्य की किरणें सर्वाधिक, सूर्य की किरणें सर्वाधिक तिरछी पड़ती है, सर्वाधिक तिरछी पड़ती है। न उसने गंगानगर दिया, अपने बांसवाड़ा वगैरह ये कोई भी नहीं दिया है ना। तो अपने क्या देखना है, इन जिले की जो लोकेशन है वो देखनी है। अगर अपने बात करें यहां पर नागौर जो जिला, ये नागौर जिला ये यहां पर रहा, ठीक है। उदयपुर जो है ये उदयपुर यहां पर रहा, राजसमंद ये यहां पर रहा और जयपुर जो है ये यहां पर जयपुर रहा। अब अपने देखो कि अपने लोकेशन के हिसाब से, जिलों के लोकेशन के हिसाब से अपने को पता करना है भी कौन से जिले में सूर्य की सर्वाधिक तिरछी किरणें पड़ेगी। सीधी देखो, अगर बांसवाड़ा से अगर बात करें तो बांसवाड़ा में बिल्कुल सीधी है, बांसवाड़ा से थोड़ी सी ध्यान रखना कि तिरछी उदयपुर, फिर राजसमंद, फिर जयपुर, फिर नागौर। तो आंसर क्या रहेगा इसमें, नागौर रहेगा। तो सर्वाधिक तिरछी किरणें कहां पर पड़ेगी, नागौर के अंदर पड़ेगी, ठीक है। तो ये जयपुर अपने शहर रहता है, जयपुर शहर, ठीक है। तो सर्वाधिक तिरछी किरणें कहां पर पड़ेगी, नागौर के अंदर पड़ेगी, जो जिले ऑप्शन के अंदर अपने दे रखे हैं। बात क्लियर है? अरे बात क्लियर है ना? तो ध्यान रखना कि राजस्थान में सूर्य की किरणें सर्वाधिक तिरछी पड़ती है कहां पर पड़ती है, गंगानगर, जबकि सर्वाधिक सीधी कहां पर पड़ती है, बांसवाड़ा के अंदर पड़ती है, ठीक है। तो अपने एक बार देखो कि कर्क रेखा जो है, कर्क रेखा से संबंधित अपने चर्चा कर रहे हैं। कर्क रेखा की अगर अपने बात की जाए तो कर्क रेखा को साढ़े तेईस डिग्री या तीस तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश रेखा कहा जाता है। विश्व के तीन महाद्वीपों से गुजरती है, ये नाम आपने बताने हैं। भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। भारत के आठ राज्य कौन कौन से, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से गुजरती है। कुल लंबाई कितनी है, दो हजार नौ सौ चौंतीस किलोमीटर है। सर्वाधिक लंबाई मध्य प्रदेश के अंदर है, न्यूनतम लंबाई कहाँ पर है, त्रिपुरा राज्य के अंदर न्यूनतम लंबाई है। अगर अपने से पूछा जाए कि कर्क रेखा जो है, कर्क रेखा राजस्थान के कौन से हिस्से से, डूंगरपुर बांसवाड़ा से गुजरती है, डूंगरपुर के बिल्कुल दक्षिण से, दक्षिण में चीखली से गुजरती है और बांसवाड़ा में बिल्कुल मध्य से कुशलगढ़ के गुजरती है। कर्क रेखा को माही नदी दो बार काटती है, उल्टे यू की आकृति बनाती है और अनास नदी एक बार काटती है। कर्क रेखा की राजस्थान में कुल लंबाई कितनी है, छब्बीस किलोमीटर रहती है। कर्क रेखा जो है राजस्थान के बिल्कुल दक्षिण से गुजरती है। राजस्थान में कुल लंबाई कर्क रेखा की 26 किलोमीटर है। दो जिलों से कर्क रेखा गुजरती है, बांसवाड़ा के बिल्कुल मध्य से गुजरती है, कुशलगढ़ तहसील के मध्य से गुजरेगी, डूंगरपुर के चीखली गांव से गुजरती है, डूंगरपुर के बिल्कुल दक्षिण से गुजरती है कर्क रेखा। सर्वाधिक नजदीक जिला मुख्यालय बांसवाड़ा है, सर्वाधिक दूरी पर जिला मुख्यालय कौन सा है, श्री गंगानगर। क्वेश्चन पूछा जाए कि कर्क रेखा किस जिले के बिल्कुल मध्य से गुजरती है, तो बांसवाड़ा के दक्षिण से किसके गुजरती है, डूंगरपुर से गुजरती है। नेक्स्ट अगर अपने बात करें तो कर्क रेखा पर सूर्य जो है 21 जून के दिन बिल्कुल सीधा या लंबवत चमकता है और 21 जून ध्यान रखना कि पहला योग दिवस के रूप में 2015 मनाया गया, उसके बाद में प्रतिवर्ष विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है? 21 जून को ही मनाया जाता है। राजस्थान में 21 जून सबसे बड़ा दिन व सबसे छोटी रात के रूप में रहता है। राजस्थान में 22 दिसंबर सबसे छोटा दिन व सबसे बड़ी रात रहती है। राजस्थान में सूर्य सर्वाधिक सीधा चमकता है, कहां पर चमकता है? बांसवाड़ा के अंदर बिल्कुल सीधा चमकता है, जबकि सर्वाधिक सूर्य की तिरछी किरणें कहां पर पड़ती है? श्री गंगानगर के अंदर सूर्य की सर्वाधिक तिरछी किरणें पड़ती है। अगर अपने बात करें, अब नेक्स्ट पॉइंट पर अपने बात की जाए, नेक्स्ट पॉइंट पर बात करें तो कर्क रेखा जो है, कर्क रेखा को, कर्क रेखा को माही नदी, माही नदी, माही नदी उल्टे यू की आकृति बनाते हुए, उल्टे यू की आकृति बनाते हुए, आकृति बनाते हुए दो बार काटती है, दो बार काटती है, दो बार काटती है। उल्टे यू की आकृति बनाते हुए कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? माही नदी है। ठीक है, एक अपने और ध्यान रखना है कौन सी? अनास नदी। अनास नदी माही की सहायक नदी है। अनास नदी कर्क रेखा को, कर्क रेखा को, कर्क रेखा को एक बार काटती है, एक बार काटती है, काटती है। तो ये अपने राजस्थान के सामान्य परिचय के अंदर अपनी छठी क्लास थी और कर्क रेखा से संबंधित अपने क्या थी, सामान्य जानकारी थी। अब इसके बाद में अपने सातवीं जो क्लास है, आठवीं जो क्लास रहेगी वो राजस्थान के राज्य प्रतीक चिन्ह जो है उनके पर ऊपर रहेगी अपने, और एक क्लास अपने राजस्थान के भौगोलिक नाम से संबंधित रहेगी। ठीक है भी, तो अपने नेक्स्ट क्लास के अंदर आपके साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।